हेलो फ्रेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर आपने कई भूत्या जगहों के बारे में सुना होगा और शायद देखा भी होगा लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे रेल्वे स्टेशन के बारे में जहाँ पर भूत्या स्टेशनों पर कई लोगों के मौत हो चुकी है और इस कारण से इन स्टेशनों पर लोग जाने से बचते हैं ऐसे हॉंडेड रेल्वे स्टेशनों पर किसी को भूत नाश्ता हुआ दिखाई देता है तो किसी को लाल कपड़े में खड़ी लड़की नज़र आती है और इतना ही नहीं कई स्टेशन पर इन भूतों को देखने के बाद लोगों की मौत हो चुकी है मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में विस्तार से लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर ले और नीचे दिये गए रेड बटन को प्रेस करना ना भूले ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन्स सबसे पहले मिले और हमारे वीडियोस आप मिस ना गर पाए तो चलिए जानते हैं कि ऐसे दस भूतिय स्टेशन आखिर इस दुनिया में कौन-कौन से है सिंगापूर का विशन एमार्टी स्टेशन सिंगापूर का ये सबसे प्रसित धरेलव स्टेशन है इस स्टेशन को बीश्चान टेंग की कब्र पर बनाया गया था इस स्टेशन का उधगाटन 1987 में हुआ था बताया जाता है कि एक बार एक ट्रेन से महिला उतर रही थी तो उसे एहसास हुआ कि उसे किसी ने पीछे से घेर कर रखा है और इस स्टेशन पर काम करने वाले करमचारियों को भी पड़री पर ताबूत एक इंसान चलता हुआ दिखाई देता है इसी करन से यहां लोगों ने आना जाना बंद कर दिया आस्ट्रेलिया का मैक्विरी फिल्ड्स रेलिव स्टेशन इस स्टेशन के बारे में कहा जाता है कि यहां देर रात में खून से लत्फत एक यूती नजर आती है उसके चिलाने की आवाज बहुत से लोगों ने सुनी और उसकी चीक धीरी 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 तेज होती रहती है और उसका साया प्लैट्फॉर्म पर बैठ कर गुस्से में ट्रैक की तरफ देखता रहता है मैक्सिको का पैंटियोंस मैट्र स्टेशन या स्टेशन दो कपरिस्तान के बीच बना है पैंटियोंस और टेकुबार रेलिव स्टेशन के बीच एक सुरंग है जब ट्रेन इस सुरंग से गुजरती है तो दीवारों पर भूतों द्वारा दस्तक देने की आवाजें सुनाई देती है भारत का बेगुन कोडोर रेलिव स्टेशन या स्टेशन पस्चिम बंगाल के पुरुलिया से 50 किलोमेटर दूर है 1967 में स्टेशन के एक कर्मिचारी ने यहां एक महिला को सफेद साड़ी में देखा जिसके बाद उसकी मौत हो गई उसके बाद से ही अस्टेशन बंद कर दिया गया था लेकिन 2009 में ममता बनर जी ने इसे दोबारा खुलवा दिया क्योंकि वो भूत प्रेत और आत्मा में विश्वास नहीं करती है चीन का कावबाव रेलिव स्टेशन यह दुनिया का सबसे ज़्यादा भूत या स्टेशन है क्योंकि इस स्टेशन से अचानक लोग गायब होने लगे थे प्लाइटफॉर्म पर चलने वाले लोगों की अचानक से मौत हो रही थी यहां कभी ट्रेन खराब हो जाती तो कभी रात में भूत का साया दिखाई देता है अमेरिका का यूनियन स्टेशन फिनिक्स 1950 तकी स्टेशन सबसे महत्वपूर्ण स्टेशन माना जाता था लेकिन सिटी में एरपोर्ट बन जाने के बाद 1955 में बन्द कर दिया गया स्टेशन की देखरे करने वाले डूटले वेल्डन का कहना है कि एक दिन अचानक से किसी ने उनके सिर पर डंडा मारा लेकिन दूर दूर तक उसे कोई दिखाई नहीं दिया इंग्लैंड का एटिस कॉंबी रेल्वे स्टेशन या रेल्वे स्टेशन 2001 में गिरा दिया गया था क्योंकि 1900 की शिरुवात में इस लाइन पर एक ट्रेन ड्राइबर मारा गया था अक्सर लोगों को यहां उसके भूत की धुंदली परचाई नजर आती थी जब इस स्टेशन को तोड़ा गया तब भी उसकी परचाई दिखाई दी थी आयरलैंड का कोनुली रेल्वी स्टेशन इसे आयरलैंड का सबसे बड़ा रेल्वी स्टेशन माना जाता था जिसे 1941 में दूसरे विश्युद्ध के दोरान बम से उड़ा दिया गया 2011 में दुबारा इस स्टेशन को तयार किया गया लेकिन इस स्टेशन पर एक सैनिक का भूत हमेशा चलता दिखाई देता था लेकिन बाद में इस स्टेशन को बंद कर दिया गया कैनिडा का वाटर फ्रंट स्टेशन कैनेडा के गैस टाउन में बना वाटर फ्रेंट स्टेशन को 1915 में बनाया गया था 1920 के दोरान स्टेशन के गाड को प्लैटफॉर्म पर एक महिला डांस करती हुई नजर आई थी जैसे उसने उस महिला के बास जाने की कोशिश की वो अचानक से गायब हो गई इसके बास से ही यहाँ लोगों ने आना जाना बंद कर दिया न्यूजिलैंड का ग्लेइन इडन रेलवी स्टेशन यह स्टेशन पस्चिम आउकलेंड न्यूजिलैंड में स्थित है जो की एक कब्रिस्तान के पास है 11 जनवरी 1924 को इस्टेशन पर काम करने वाले एक वर्कर एलेक की उस समय मौध हो गई जब ट्रेन का हुक उसकी आँखों में घुस गया तब ही से उस वर्कर की आत्मा प्लैटफॉर्म पर मंडराती रहती है वो हमेशा ग्रे रंग के कोट में नजर आता है और लोग वहां आने से डरते हैं मैं चाहता हूँ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नीचे दिये गए रेड बटन को प्रेस करना ना भूले